जैसे कि आपको पता है कि हमारी जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग मास्टर सिरीज जो है वो कंटीन हुए अभी तक इसके अंदर 18 वीडियो अपलोड हो चुके हैं और आज का ये जो वीडियो है ये है 19 वीडियो और इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं इस वीडियो म हम पढ़ने वाले हैं प्रामिसिस के बारे में अगर बात की चाहिए जावा स्क्रिप्ट की और जावा स्क्रिप्ट के अंदर भी important चीज की तो वो चीज है प्रामिसिस प्रामिसिस अगर आपने एक बार सही तरीके से समझ ली उसके बाद आगे आपको जो भी object oriented programming है या फि को समझना बहुत असान हो जाएगा तो अभी तक इस playlists को access नहीं किया तो मैं नीचे वीडियो की description box में link दे दूँगा नीचे description box से आप playlist को access कर सकते हैं तो बिना time waste की video को कर लेते हैं start और देखते हैं promises है क्या तो मैं अपनी programming.js file के अंदर आ गया हूँ और यहाँ पर पिछले वीडियो का code लिखाव है और अब हम इसको कर देते हैं remove पिछला वीडियो भी बहुत जादे important था उसके हमने mathematics के साथ कैसे हमने functionality mathematics को use करना है javascript के अंदर real life में वो हमने देखा था mathematics के साथ कैसे family error होना है वो हमने देखा था तो उस वीडियो को भी लाजमी चेक आउट कीज़ेगा तो मैं वीडियो की description box में link दे दूँगा जैसे कि मैंने आपको बोला तो मैं इसको जल्दी से remove कर देता हूँ control A करता हूँ यहाँ पर उसके बाद control X उसके बाद यहाँ पर अब हम करने वाले है start promises इदर लिख देता हूँ promises तो चलो इतना लिख दिया तो अब क्या होता है promises का मतलब क्या है अगर हम simple language में जैसे बोलते हैं मैं आपसे promise करता हूँ मैं अभी आपसे promise कर रहा हूँ कि कल मैं इसी time पर video upload करूँगा यह मैंने आपसे एक promise कर ली पता नहीं है आगे पीछो हो सकती है लेकिन मैं आपसे promise करता हूँ कि कल मैं इसी time पर video upload करूँगा यह हुए एक promise अब इस promise के तीन answers होंगे तीन answers होंगे तीन answers में यह जो promise है ये divide हो जाएगी सबसे पहला answer इसका होगा यहां तो promise रहेगी कल तक जब तक मैं वीडियो को upload नहीं कर देता कल इस time तक ये promise जो है उस promise का ये वाला stage चलेगा ये promise जो है वो अभी इस stage पर है अगर कल इस time पर मैं वीडियो को upload कर देता हूँ तो मेरी promise जो हो जाएगी resolve कल मैंने इस time पर वीडियो को upload कर दी वीडियो upload कर दी तो मेरी promise हो गए resolve अगर मैं इस time वीडियो upload नहीं कर सका यहां तो आगे पीचे हो गई तो मेरी promise हो जाएगी reject ये 3 stages है promises के कल तक ये रहाएगी मेरी promise pending पर अगर मैंने वीडियो अप्लोड कर दी तो मेरी प्रामिस हो जाएगी Resolve और अगर मैं वीडियो अप्लोड नहीं कर सका तो मेरी प्रामिस जो है वो हो जाएगी Reject अब ये बात तो समझ में आ रही कि प्रामिस के तीन स्टेजिस होते हैं जब तक वो टाइम नहीं आ जाता तब तक प्रामिस रहती है पैंडिंग पर अगर वो टाइम आ जाता है और वो काम हो जाता है तो प्रामिस हो जाती है Resolve वरना फिर Obviously से बात है अगर प्रामिस Resolve नहीं होगी तो फिर प्रामिस Reject होगी तो अब इसको लिख रहें का syntax क्या है उसको देख लेते हैं तो मैं नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पर प्रामिस जो है वो एक object return करती है तो मैं यहाँ पर प्रामिस लिख देता हूँ आपको समझ में आ जाए यह प्रामिस नाम का एक variable है इसको आप प्रामिस समझ लिजिए और जैसे हम object create करते हैं ना new object करकर उसी तरह हम promise को भी new promise करकर create कर सकते हैं और यह यह क्या return करती है यह promise return करती है और यह भी एक objective होता है अगर simple अभी console.log prompt लिखूं तो क्या होगा देखते हैं मैं आपको दिखाता हूँ क्या मिलेगा हमें console के अंदर copy पात करता हूँ गूगल chrome पर आ जाता हूँ और इसको paste कर देता हूँ यहां पर और inspect करकर console में आ जाता हूँ console इधर देखिए हमारे पास आ रहा type error वो error क्या है मैं आपको दिखाता हूँ दुबारा से inspect करकर console में आ जाता हूँ type error promise resolver undefined is not a function at new promise इससे हमें क्या पते चल रहा है promise resolver undefined is not a function वो बोल रहा है promise जो resolve और ही वो undefined है मतलब उसकी नजर में कुछ है ही नहीं तो यह लेता है एक callback यह आप इसको simple यहाँ पर function भी define कर सकते हैं मैं अभी इज़र fact error function का use करूंगा और यहाँ पर मैं लगा देता हूँ arrow function तो यह इतना तो हो गया अब अब क्या होगा यह लेता है दो parameters अभी समझ लीजिए यह promise यह जो पुरी की पुरी promise है यह अब जा चुकी है अपने पहले stage के अंदर कौन से stage के अंदर यह जा चुकी है अपने यह pending stage के अंदर अब बाकी दो stages का अंगे बाकी दो stages इस callback function के अंदर आएंगे सबसे पहला stage sorry second stage होगी resolve यह तो promise होगी resolve यह फिर promise हो जाएगी reject यह दो ही answers होंगे अगर promise resolve होती है और जो हमने काम करवाना है वो हम करवा सकते हैं अगर जो है वो promise जो है वो reject हो जाती है तो फिर जो error है वो हमें मिल जाएगा हम लोग अभी देखते हैं आगे इसको कैसे print कराना है तो मैं इधर लगा देता हूँ एक set time out set time out क्या करता है एक javascript का event है यह भी event ही माना जाता है इसको तो यह क्या करता है यह हर जैसे एक काम बार बार करानो जितने मरसी seconds के बार यहाँ पर millisecond basically लिखा है अगर एक काम बार बार repeated करानो तो यह sorry sorry मैं आपको बता रहा हूँ वो करता है set interval अगर आपको एक काम कराना हो कुछ time के बाद set time out क्या करता है एक time के बाद अगर आपको कोई भी काम करानो तो आप set time के अंदर दे सकते हैं और यहाँ पर आप millisecond में उस time को define कर सकते हैं और फिर वो जो आपका काम है वो उस time के बाद हो जाएगा तो मैं चार रहा हूँ दो second के बाद ठीक दो second के बाद क्या हो कि मुझे user का जो है वो name पता चल जाए अभी मैं user का name इदर डाल देता हूँ let obj get bio data get bio data is equal to name learn programming अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी जाके सब्सक्राइब कर दीजिए कि प्रोग्रामिंग से related अगर आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो आपको मिल जाएगा तो अब मैं क्या करता हूँ इदर लिखता हूँ console.log और get bio data.name सही है और resolve को कर देता हूँ call अब promise resolve होगी तो ये चल जाएगा अगर promise reject होगी तो फिर अभी हम अगर आगे कराएंगे तो वो भी चल जाएगा पहले मैं इसको दिखाता हूँ फिर reject वाला आपको दिखाता हूँ रिफ्रेश करता हूँ अच्छा अब जो है अभी तो वो console में कुछ नहीं मिल रहा हमने इसको बता तो दिया अमारी promise को resolve कर दो हमने ये कब बताया कि resolve तो कर दो लेकिन कहां पर करो ये भी तो बताना है ना अब अगर promise जो है वो resolve हो जाती है मतलब promise जो है वो fulfilled हो जाती है त then method का अगर promise जो है वो हो जाती है reject तो हमें use करना पड़ेगा catch method का तो अब यहां पर use कर लेते हैं यहां पर मैं आ जाता हूँ इसको ले लेता हूँ from dot then यह लेगा arrow function और यहां पर यहां पर मैं लिख देता हूँ for example name में लिख देता हूँ और अब मैं इसको यहां पर लिख देता हूँ और मैं अगर console को name कराऊंगा तो अगर मैं अभी console कराऊंगा और आपको दिखाऊं रिफ्रेश करकर तो आपने देखा 2 सेकींड केबाद ठीक learn programming जらい है वो हमें console के अंदर मिलरहे है ऐसा यह क्या हो रहे है सबसे पहले set time out चला उसके अंदर हमने timer लगा दिया भाइट दो सेकींड के बाद आपने क्या करना है एक बायो डेटा नाम का हमारे पास object है उसके अंदर एक user है जिसका नाम है learn programming उसको console में आपने print कराने है अगर ये promise resolve हो जाती है अगर resolve हो जाती है तो ये लेगा एक parameter और वो parameter कहा जाएगा इस then नाम के method में अगर मैं इदर कुछ भी लिख दूँ कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पर जरूरी नहीं ये same होना चाहिए अगर मैं एननन लिख देता हूँ और इसको copy करके यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ पर refresh करता हूँ तब भी मुझे दो second के बाद जो है वो console के अंदर ये मिलेगा और अगर लेकिन अब ऐसा नहीं है कि मैं एननन लिखूंगा तो sense बननी चाहिए हाँ चीज की तो that makes sense कि मुझे इदर name ही लिखना हो चाहिए तो यहाँ पर मैं simply name ही कर देता हूँ जैसे पहले था और अब मुझे बिल्कुल ठीक मिल रहा है तो ये तो हो गया resolve अब आजाता है अगर resolve नहीं होगी तो फिर तो reject होगी अगर resolve नहीं होगी तो फिर तो reject ही होगी तो मैं इदर reject को call कर देता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ for example यहाँ पर error और इदर dot catch अगर हमें error को use करना sorry reject का use करना है तो मुझे यहाँ पर लिखना पड़ेगा dot catch और अब catch को हमने error ही ले लिया और console.lock लिख देता हूँ not found not found यहाँ पर फेट arrow function आने तो मैं इसको दुबारे लिख लेता हूँ यह कोई mistake हो रही है यहाँ पर curly bracket की dot catch और यहाँ पर paste और यहाँ पर आजाएगा एक parameter और यहाँ पर आएगा error इसको copy करता हूँ और यहाँ पर इसको paste कर देता हूँ तो यहाँ पर आगया error और reject के अंदर इधर में क्या करता हूँ console.log इससे बाहर आता हूँ console.log not found सही है अब मैं दिखाता हूँ अभी क्या होगा अभी आ रहे है not found क्योंकि हमने जो है वो reject को call कर दिया है अब जो है वो यह जो है set time out है यह अब resolve नहीं हुई promise promise जो है वो reject होगी क्योंकि हमने उसको बता दिया अब आपको error को जिखाना है तो इसलिए इसने क्या क्या अब promise को कर दिया reject तो इस तरह क्या हुई promise पहले हो रही थी fulfill मतलब resolve अब हो रही है promise reject अब इसका काम क्या अब यह समझ कि आप तो बोल रहे होंगे यह काम अगर मुझे करना होता तो दो सेकिंड के बाद अगर मुझे name का name get करना होता अगर पड़िक से तो मैं क्या करता simply दो सेकिंड के बाद set time up लगा देता और उसके अंदर ऐसे name लिख देता यह इस काम के लिए नहीं होता अगर promise का use करना है तो आपको कब use करना है तो अब उसकी बात करते हैं promise को basically हम तब use करते हैं जब हमारे पास कोई हमें data को fetch करना हो या फिर हमें कोई ऐसा काम करना हो कि जहाँ से data आने में थोड़ा time लगेगा और उसका हमें wait करना पड़ेगा तब हम promise का use करते हैं ताकि promise रहेगी यह तो अगर data मिल जाता है जब तक नहीं मिलता तब तक नहींगी pending पर अगर मिल जाता है तो होजेगी resolve वरना फिर a की answer है फिर होगी reject तो फिर अब इसका हम real life में use कैसे देखें वो हम देखेंगे अपनी next वीडियो के अंदर और यह जो dot then dot cash हमें अगर बहुत सारे होंगे object तो हमें बार बार dot then dot cash दिखना पड़ेगा तो इससे बचने के लिए आते हैं async await उसको भी हम next वीडियो में cover करेंगे तो next वीडियो देखना मत बूरेगे तो वो बहुत जादा important वीडियो होगा यह promises का part 2 होगा उसको आप जरूर देखेगा तो I hope कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो चैनल को ताके आपको प्रोग्रामिंग से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलती रहें अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाईज यार नहीं वीडियो कर दो काई प्रोग्राइब कर दो आपके लिए प्रोग्राइब कर दो